नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल meditoptv में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि badalta mosam हमेशा ही अपने साथ बीमारियां लेके आता है, चाहे वो sardi से गर्मी में चेंज हो रहा हो या गर्मी से sardi में। जैसा आप जानते हैं, अक्टूबर का महीना शुरू हो चुका है और हल्की हल्की sardi सुबह शाम शुरू हो चुकी है। सुबह शाम और रात में भी हल्की हल्की sardi आप महसूस कर सकते हैं। तो ऐसे मौसम में आपकी एक छोटी सी लापरवाही आपको khasi, jukam, bukhar ऐसी बहुत सारी बीमारियां दे सकती है। बदलते मौसम में हमें अपने शरीर का खास ख्याल रखना है, क्योंकि एक आप उदाहरण लीजिए, मान लीजिए आप अपने घर में या अपनी कार में एसी में बैठे हो और कुछ देर के बाद आप गर्म वातावरण में चले जाओ तो आपको sardi हो जाएगी, आपको jukam हो जाएगा। वो क्यों? क्योंकि आप अचानक से sardi से गर्मी में आ गए, आप उस वातावरण के आदी नहीं थे। अगर मौसम एक जैसा है, यानी गर्मी का ही वातावरण है या sardi ही पड़ रही है, तो हमारा शरीर उस चीज़ का आदी हो जाता है। अगर गर्मी से sardi में या sardi से गर्मी में एकदम से जाया जाता है तो उसमें बीमारियां आने का खतरा हो जाता है। तो इस मौसम में हमें अपने शरीर का खास ख्याल कैसे रखना है? घर से बाहर जाते समय सुबह शाम, जो कि अभी अक्टूबर के महीने में सुबह शाम की ही sardi शुरू हुई है, तो पूरी बाजू के कपड़े पहने, पूरी पैंट्स पहने, शॉर्ट्स ना पहने और अगर ज़रूरत पड़े तो गर्म कपड़ों का भी इस्तेमाल करें। बिल्कुल भी लापरवाही ना करें। ठंडा पानी पीने से बचें। कुछ लोग सोचते होंगे कि सुबह शाम ही तो अभी sardi शुरू हुई है, दिन में तो मौसम ठीक है, तो ऐसे में फ्रिज का पानी पी लिया जाए। ऐसा बिल्कुल ना करें। नॉर्मल पानी पिएं या गुनगुना पानी पिएं, लेकिन ठंडी वस्तुओं का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। ये आपके लिए ख़तरनाक साबित होगा, आप बीमार पड़ जाएंगे। नहाते समय भी गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें। दोस्तों, अगर आप ये सब छोटी-छोटी चीज़ों में सुधार करेंगे, ये लापरवाही नहीं करेंगे, तो आप स्वस्थ रहेंगे, क्योंकि badalta mosam बीमार किसी को भी कर सकता है। किसी भी प्रकार की समस्या होने पर डॉक्टर की सलाह अवश्य लें, अपना चेकअप कराएं। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। हमारा उद्देश्य हमेशा यही रहता है कि हम आपको अच्छी से अच्छी जानकारी प्रोवाइड करें ताकि आप स्वस्थ रहें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं जल्द ही अगली नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।